Good morning students, let's start our mathematic work, first of all write the date here, let's start month in a year, पहले हमने पढ़ा है days in a week, आज हम करेंगे months in a year, तो हमने करना है नकल ट्रिक, क्या होती है नकल ट्रिक, अब हम आगे पढ़ेंगे, look at the calendar of this year, there are 12 months in a year, आपको पते हैं 12 months होते हैं in a year, look at the names and learn them, तो आपने इसका name को पढ़ना है, वो तो आपको पहले से ही पता है कौन से month होते हैं, जैसे January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December, to remember the number of days in each month, here is an easy trick, अब आपको यह तो पता कि 12 months है, पर हमने हर एक मन्त में कितने days होते हैं, days in each month, यानि January में कितने दिन होते हैं, February में कितने होते हैं, तो इसके लिए एक trick है, fold your hand and keep it as if you are giving a punch, अपने hand को fold करना है, और उसका punch बना लेना है, जैसे आप किसी को punch दे रहे हो, now go up and down on your knuckles, अब हम देखिए कैसे punch बनाएंगे, हमने अपना ऐसे punch बना लेना है, इसको knuckle system बोलते हैं, कैसे करते हैं, कि इसमें हमने up और down, यानि यह यह हमारा up part है, और यह हमारा down part है, up, down, up, down, up, ठीक है बटा, फिट से देखेंगे, इसको अंबो लेंगे January, this year February, March, April, May, June, July, फिर वापिस यहीं आएंगे, August, September, October, November and December, तो हमारा जो यह part होगा, उपर की ओर होगा, इसमें हमारे होगे 31 days, बस हमारा जो यह February है, इसमें हमारे 28 या 29 days होते हैं, every 4 year के बास हमारे February में 29 होंगे, otherwise हमारे 28 होंगे, फिर हम उपर आए, इसमें 31, फिर नीचे चलेगे 30, फिर 31, फिर 30, फिर 31, फिर 30, फिर 31, फिर जब हम वापिस आएंगे, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बटा, 31, 31, 30, 31, 30, तो आब यहाँ पर भी देख सकते हैं, हमारा नकल सिस्टम से जो उपर पाड आया, इसमें 31, जनुरी है, 31 days, February है, 28 and 29, March again, it has 31 days, April में 30, May 31, June 30, July 31, August again 31, September 30, October 31, November 30, and December also has 31 days, तो आपको इस सिस्टम से पता चलेगा, जो हमारे नकल सिस्टम यानि उपर आएगा, उसमें 31 days है, और जो सिस्टम हमारा नीचे की बर चल जाएगा, और डाउन पार्ट में चल जाएगा, उसमें 30 days होंगे, तो हमारे 1, 2, 3, 4, 5 months में 30 days है, और 6 months में हमारे 31 है, बस February में 28 और 29 है, तो अब आपको इस यूज करना है ट्रिक को और यहाँ पर अपने नंबर फिल करने है, जैसे January में कितने लिखे है, 31, February में 28 and 29, March में again 31, April में 30, May में 31, again June में 30, July 31, August 31, September 30, October 31, November 31, and December also has 31, बस इसमें हमने 28 और 29, every 4 years के बाद हमारा क्या होजेगा, 29, otherwise हमारे इसके 28 days होते हैं, अब इसके बाद आपने क्या करना है, इसके पे नंबर 116 और जो इसका पे नंबर 117 है, इसको कोशिश करने हैं आपने करने की, ने तो मैं ये कल करवादूंगे, ओके बटा,